आप देख रहे हैं दखल न्यूज बिल्ली में चुनाफ का एलान आज फर्वरी को होगा मतदान 11 फर्वरी को आएंगे परिना हिरान नेधी वाइट हाउस पर हमला करने की धमकी ट्रॉंप की हत्या करने पर आठ करोट डॉनर का इना बीजेपी गा आरोब गरीबों के पैसे पर डाका डाल रही है कवलनास सरकार गॉलियर में म्यूजियम से म्यूटी चोरी चोर ले गए सकंद माता की 400 साल पुरानी पेशकीम्ती प्रतिवार और सरगुजार राजपरिवार का एक और चेहरा चुनावी राज़नीती में आदीति इश्वा शरण सिंग देव लड़ रहे हैं चिनापन चैता द्यक्ष का चुनाव नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखली उस खबरे विस्तार से चुनावायोग ने दिल्ली चुनाव की तारिखों की गोशना कर दी है मुखे चुनावायोग तो सुनी लरोडा ने बताया कि दिल्ली में 8 फरवरी को चुनाव होगा यह एक चरण में होगा और 11 फरवरी को नतीजे आएंगे दिल्ली में 13,750 मतदान केंद्रों पर वोट डाले जाएंगे 2020 में दिल्ली में 1,46,92,136 वोटर्स हो गए हैं जो चुनाव में अपने मत का प्रेयोग करेंगे दिल्ली में 2,689 जगाहों पर वोटिंग की जाएंगे और 90,000 सरकारी करमचियारी चुनाव प्रवंदन समालेंगे चुनाव आयुक्त ने बताया कि बुजर्ग लोग पोस्टल वैलेट के जर्ये भी वो डाल सकेंगे इसके लिए उन्हें पांच दिन पहले फॉर्म जमा करना होगा चुनाव घोशना के साथ दिल्ली में आदर्श आचार सहिता तकाल लागू हो गई है 14 जनवरी को चुनाव के लिए नोटिफिकेशन होगा 21 जनवरी तक उमीदवार पढ़चा दाखिल कर सकेंगे 22 जनवरी को इसकूटनी होगी आज फर्वरी को मतदान होगा और उसके बाद 11 फर्वरी को चुनाव के परिनाम आएंगे There are 1,46,92,136 electors Unless there is some further variation as per the CEO's release to the morning figures There are 13,750 polling stations Comprised in 2,689 polling locations We found during the review of the commission that many polling stations are housed in more than a couple of polling stations in one campus. Counting is 11th February, Tuesday. After that, when all the results are out, there will be no division, right? Number of days of campaign is 15. We have taken special care to avoid Sundays. And as soon as possible, even Fridays because of the Jumma prayers. And this is the schedule. दिल्ली में पिछले विधान सभा चुनाव में आम आद्धी पाटी ने अन्य दलो का पूरी तरहा से सूपड़ा साफ कर दिया था. अर्विंद केजरिवाल की अगवाई में आपाटी ने दिल्ली की 70 सीटों में से 67 सीटों पर कबजा जमा लिया था. इस बार भाजपा आपको यह प्रदशन दोहराने नहीं देना चाहेगी. इसी वज़ा से भाजपा ने दिल्ली में अपना चुनाव कैंपियन तेज कर दिया है. वहीं दूसरी ओर सियम अर्विंद केजरिवाल ने भी सूबे की जनता के लिए कई लोक लोभावन घोशनाय कर दी हैं. लोक सभा चुनाव में बड़ी सफलता हासल करने वाली भाजपा विधान सभा चुनाव में लगातार पिट रही है. मदपरदेश, चतिसगर और रादिस्थान गवाने के बाद हाल ही में भाजपा के हाथ से बाहराट और छारखंड की सत्ता भी जा चुकी है. ऐसे में भाजपा के लिए दिल्ली चुनाव को जीतना काफी चुनावती भरा हो सकता है. इरान के रेवलूशनरी गार्ड के जनरल कासिम सुलेमानी की हत्या से इराग सहित पूरे मध्ध पूर्व में गुस्सा फैल गया है. जहां अमेरिकी हमले के 17 साल बाद भी 5000 से अधिक अमेरिकी सैनिक मौझूद हैं, इराग की संसद ने अमेरिकी बलों के निश्काशन के लिए गैर बाध्यकारी संकल्प के पक्ष में मतदान किया और कासिम सुलेमानी की हत्या का बदला लेने की खोश्णा की है. केमरिल कासिम सुलेमानी के अंतिम संसकार के एक आयोजक ने इरान के हर नागरिक से कहा कि वे एक डॉलर दान दे, इससे मिलने वाली रकम का इस्तिमाल उस शक्ष को इनाम देने के लिए किया जाएगा, जो अमेरिकी राश्टपती डुनाल ट्रम्प की हत्या करेगा. बताया जा रहा है कि ट्रम्प की हत्या के लिए आठ करोड डॉलर का आईनाम रखा गया है. इरान की सरकारी टीवी के अनुसार कासिम की हत्या के जवाब में वाइट हाउस पर हमला करने की धमकी भी दी गई है. कासिम की हत्या के लिए जोन हमला करने का आदेश खुद पर इसकी निंदा भी हुई है सब्तहंत में अन्य बयानवाजी के साथ ही ट्रंप ने ये धंकी भी दी थी कि यदि अमेरिकी संपत्ती या अमेरिकी नागनिक पर हमला किया गया तो उसका मूँ तोर जवाब दिया जाएगा उन्होंने ये भी कहा कि इरानी सांस्कृतिक स्थल सहित बावन जगाहों को अमेरिकी सेना ने निशाने में ले रखा है जहां बहुत तेजी से और बहुत जोरदार तरीके से हमला किया जाएगा निता प्रतिपक्ष गोपाल भारगव ने कहा कमना सरकार मजलूमों निराश्रित और दिव्यांगों के पैसे पर डाका डालने का काम कर रही है कमना सरकार ने 750 करोड की निराशित निधी का उपियोग अन्यत रकर लिया है भारगव ने इस पर कड़ी आपत्ती जताई है औ प्रतिपक्ष गोपाल भारगव ने कहा कमना सरकार ने निराशित और निशक्त जनों के लिए आश्रम और रेनवसिरा डेकेर सेंटर खोलने पर खर्च की जाने वाली निराशितों की हक के 750 करोड रुपे अन्यत्र खर्च कर दिये हैं जिससे प्रदेश के ब्रधजन निरा प्रतिपक्ष ने कहा कि सामाजिक सुरक्षा का वचन देने वाली कमना सरकार निराशितों के हक चिनने में लगी हुई है। कॉंग्रेस ने जूटे वचनों से हर वर्ग को चलने का काम किया है। कमलनास सरकार के मनमाने निर्णे से किसान, युवा, ब्रजन, निराश्रित हर वर्ग परिशान है। बीस पैसा पती कुंटल के हिसाफ से जमा की जाती थी। और इस राशी से निराश्चत निधी के रूप में गरीमों का, मजलूमों का, निराश्चतों का, जो निश्रक्त जन है, विकलांग है, उनका सारी राशी राशी सरकार ने वो पालमगा ली है। से जलों से भी राशी मगाई जा रहा ही, उनके पास भी थोड़ी सी राशी बची है, जो कि अब मुझे लगता है कि इस महीने तक सारे बाउन जलों की राशी निकल जाएगी। यह बहुत बड़ा आपराद काम है, खाल तोर से निशक्त जनों के लिए। रोजगार उनमुख प्रिशिक्षन केंद्र खोले जाते हैं, सरकार ने 750 करोड की है, निराश्रित राशी निकाल कर उन्हें दरदर के ठोकरे खाने पर मजबूर कर दिया है, यह बड़े शर्म की बात है कि कॉंग्रेस ने दिव्यांगों के हक का पैसा भी नहीं इस गड़ में पंचाय चुनाव का दौर चल रहा है, इस बार सर्गुजा राजपरिवार के सबसे युवा चेहरे और कैबिनेट मंत्री टीएस सिंग देव के भतीजे, AICC सदस्ते आदितेश्वर शरन सिंग देव चुनाव मैदान में हैं, यह अपने राजनेतिक जीवन जिला पंचाय द धक्ष के चुनाव से शुरू कर रहे हैं, अंबिकापुर के सर्गुजा राजपरिवार के सबसे युवा सदस्ते कैबिनेट मंत्री टीएस सिंग देव के भतीजे, AICC सदस्ते आदितेश्वर सिंग देव ने सर्गुजा जिले से जिला पंचाय चेतर कर को लोग आदी बाबा के नाम से पुकारते हैं, ग्राम पंचाय दोरा कर वहां के पारा महला में पहुचकर लोगों से मुलाकार की और उनसे पूछा कि आप लोग चाहते हैं कि मैं जिला पंचाय सदस्ते का चुनाव आपके छेतर से लड़ू, क्या आप सभी का सहयोग इंजिनिरिंग करके, पोस्ट ग्रैजिएशन इंजिनिरिंग में करके, कई उनके पास नौक्रियों के भी आफर थे, ये भी सची बात है, परिवार से भी उनको कहा जा रहा था कि भाई, राजनिती में कही हो गया, सर्विस सेक्टर में भी देखो, जॉब भी देखो, लोगों से जाके, राय सला करके, उन्होंने निर्ने लिया कि इस छेत में भी समय देना चाहेंगे। वर्तमान में अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमेटी की सदस्य एवं कॉंग्रेस के डाटा, एनलिस्ट, विभाग के सयोजग और विभिनर राज्यों के प्रभारी भी हैं। वो तो आगे जाके जैसा टाइम डिसाइड करेगा उसमें प्राचलेगा। केलाश विजेवर्गिये के इंदोर जलाने वाले बयान पर पूर्व मुख्यमंत्री दिगविजे सिंग ने रसेस पर निशाना साधते हुए कहा कि केलाश विजेवर्गिये ने रसेस से जो संसकार सीके हैं वही वे बयान देंगे। जलादो, मारदो, कारड़ो, आरेसेस के संसकार हैं। सिंधी विजथापितों के पट्टे की समस्या पर दिगविजे ने कहा कि मैंने अपने कारेकाल में पट्टे दिये थे और जो बचे हैं उनको भी दिये जाएंगे। में पी डबलूडी मंतरी सज्जन सिंग वर्मा ने कहा आग लगाने वाले समझने इंदौर नपंसुकों का शेहर नहीं है। जो अपने आपको बड़ा सीनेरो सर्व सकती इमान लेता बीजे पी का बोलता है। उसे इतना ही ग्यान नहीं है। तो यह रात कैसे चले होंगे। यह भवान मालिक है। और उन्होंने का हम आग लगा देते हैं। हमने का आले सेसी के लोग बिटे विया, पूझ रहे, क्या हाग लगाना है की नहीं है। पर मैंने कहा कि इंदौर नपू संगों का सेहर नहीं है। इंदौर बाहु बली और उत्तिमान लोगों का, इमानदार लोगों का सेहर है। जो खुद उन्होंने निर्मान किया, तेरी और मेरी हिसेद नहीं है, क्यों जिन दोर में हाग लगा दे रहे, तेरी और मेरी जिसक कही आए, और चले गए, इन दोर अपनी प्रती से आए। गुज्री महल संग्राले के तलघर में रखी 400 साल पुरानी इसकंदमाता की मूर्ती चोरी हो गई, चोरी गई मूर्ती अष्टधातू की प्राचीन मूर्ती है, जिसकी कीमत भारतिय बाजार में लाखों और विदेशों में अन्मोल है। पुलिस ने चोरी की शिकाद दर्ज कर इस मामले की जांश शुरू कर दिये है, जिस जगह मूर्ती रखी गई थी, वे स्पॉट सीसी टीवी कैमरे की निगरानी में नहीं था। का आनन ले रहे थे, कुछ दिर बाद वे नीचे पहुचे तो तल घर से बेश कीमती मूर्ती चोरी हो चुकी थी, ततकाल अधिकारियों को मामले की सूचना दी, अपने इस्तर पर जांश के बाद चोरी की सूचना बोहार पुर्ठाना पुलिस को दी, गूजरी महल संगराल में सक्तर से अधिक पत्थर वा मिश्रधातू की प्राचीर मूर्तिया रखी हुई है, इनमें भारत की सबसे चर्चित शाल भंजिका मूर्ति है, जो प्राचीनतम होने के साथ-साथ करीब 200 करोड रुपे कीमत की है, संगराले में कुल 17 ग्यालरी है, साथ ही कुछ ओपन ग् प्रतिमा विवाग के द्वारा संगरेट की गई थी, जो धातू की थी, प्रतिमा अष्ट भूजी होकर देवी प्रतिमा है, और लगबक 300-400 सल परान प्रतिमा, दिनांग 4-1-20 को एफाय दर्चे करवा दी गई है, नेसी टीव पुज में उसका प्रतिमा इस जेगे करमचारी लेकर आया कि वहां तलगर में मूर्ति सुकेट में रखी थी, तो वो चोरी हो गई है, उस परसी हमने अपरात करमांक 8-20, 24453 की कायमी कर ली है, पुलिस जल्दी यहां लगे CCTV कैमरों की फोटेज निकालेगी, जिससे पता चल सके कि मूर्ति चोर कौन है, हाला कि जहां मूर्तियां रखी थी, वैस्थान कैमरों की पहुँच से बाहर है, लेकिन उसके आसपास का इलाका कैच में है, इससे यहां उस समय आने जाने वालों का पता चल सकेगा, समय ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हासूर होंगे, आप दिखते रहिए दाखल में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, छतरपूर में एक बार फिर कॉंग्रेस की गुठ बाजी सामने आई है, मुख्यमंत्री कमलनाथ का स्वागत करने को लेकर कॉंग्रेस के राजनगर विधायक विक्रम सिंग, नाती राजा और कॉंग्रेस जिलाद देक्ष मनोज त्रवेदी विवाद हो गया है, छतरपूर में कॉंग्रेस की गुठ बाजी सड़क पर दिखाई देने लगी है, जब खजराहो एयरपोर्ट पर सपना जाने के लिए पूर्व सीम कमलनाथ का स्वागत करने वाली लिस्ट पर कॉंग्रेस के राजनगर विधायक विक्रम सिंग, नाती राजा और कॉंग्रे नेताओं के बीच तीकी बैस शुरू हो गई और विधायक में प्रशाशन के अधिकारियों को दमकाते हुए कहा कि आएंदा से किसी भी नेता और मंतरी का स्वागत नहीं करने आएंगे, इस विवात पर कॉंग्रेस जिला अध्यक्ष ने प्रशाशन पर लापरवाही करने का ठीक रापोर दिया, जिलाक कांग्रेस अध्यक्ष के नाते में पूरे संग्ठन के अध्यक्षों की लिस्ट देता हूँ, जिसमें युवाक कांग्रेस, NSUI, सेवादल की अध्यक्ष, माइनर्टी सेल के, OBC के, महिला कांग्रेस, NSUI, सब लोग थे, मैंने हर आदमी का नाम दिया था, वो लिस्ट ज्यादा लंबी होने के कारण, उसको उन्होंने सौर्ट आउट किया था, इसको हम उतर पे, CM हाउस में और अपने मद्देश कांग्रेस का मेटी के संग्यान में लाएंगे, आइंदा से ये ध्यान रखा जाए, कि जिन लोगों ने आपको यहां से इसरी हासिर करा के करें कम से कम उनके संखन के मुखिया की लोगों को भी अपने मानी मुखमंत्री से मिलने का दिकार होना चाहिए. प्रक्षा एजेंसियों से लिवाद कुछ नहीं हुआ, जो अप्रूबल लिस्ट दी गई थी, सबमेलबान फेड़ेजी द्वारा, उसमें ATS एर्पोर्ट अथॉर्टी द्वारा ब्रवेश वहां तक किया गया अलाओ गेट तक ही, जो लिदिवात उनोंने उसमें लिखा के अंदर तक रिसीविंग लाव इस्ट जगदलपूर में C.A.A. और N.R.C. के समर्थन में लोग सड़कों पर उत्रे और एक रैली निकाली, इस रैली में सभी धर्मों के लोग शामिल हुए जगदलपूर में नागरिक्ता संशुदन कानून और N.R.C. के समर्थन में विशाल जंसभा एवं रैली का एयोजन किया गया, जिसमें नगर के सभी धर्मों और समुदायों के लोगों ने हिस्सा लिया C.A.A. और N.R.C. के कानून में भ्रांतियों को लेकर समझाईश दी गए, नागरिक्ता संशुदन कानून को विस्तार से बताया और इस वैली में भाग लेकर प्रमुख मार्गों से होते हुए कलेक्टेट में ग्यापन सवपा सम्विधान बचाव यात्रा के तहट मुस्लिम अधिकार मंच ने C.A. के विरोध में गौलियर में पैदल मार्च निकाला, इस मार्च में कॉंग्रेस माकपा और आम आद्बी पार्टी ने भी हिस्सा लिया हेमू कालानी चौक से आरम हुआ ये मार्च शेहर के विविन मार्गों से होता हुआ, फूल बाद चौरहा इस्थित अंबेडकर प्रतिमा पर संपन हुआ सम्विधान बचाओ यात्रा के तहद ये पैदल मार्च निकाला गया, इस मौके पर बड़ी संख्या में सभी वर्गों के लोगों ने भाग लिया और एक सुर में नागरिक्ता संशुधन बिल का विरोध किया साथ ही केंदर सरकार को चितावनी दी है, जब तक सरकार बिल वापस नहीं लेती आंदोलंग जारी रहेगा ग्रामीर छेत्रों में आज भी लोग जादू टोने पर विश्वास करते हैं और कई बार इस अंद विश्वास के चकर में गंभीर अपराधों को अंजान दे देते हैं ताजा मामला सिंग रॉली के गोरा गाओं का है, जहां एक ब्रद महिला के साथ जादू टोने के शक में बंदग बना कर मार पीट की गई, जिससे ब्रद महिला का हाथ फ्रैक्चर हो गया, महिला को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराए गया है इस वैग्याने की यूग में भी लोग अंद विश्वास और जादू टोना में विश्वास करते हैं, सराइथाना अंतरगत गोरा गाओं में एक ब्रद महिला, फूलबाई सिंग को आसामाजिक तक्वों ने जादू टोने के शक में बांध कर रात में मार पीट की, जिससे म महिला का हाथ फैक्चर हो गया, महिला का आरोप है कि वह चीखी चिलाई लेकिन लोगों ने उसकी एक न सुनी, उसका आरोप है कि उसके साथ मार पीट करने वाले उसी के गाओं के निवासी हैं, उसी के परिवार के व्यक्ति हैं, बताय जा रहा है कि उसके जेट के लड़क कुछ नहीं किया महिला को इलाज के लिए चिकित साले में भरती कराया गया है वहीं परीजनों का आरोप है कि सराई पुलिस को सुचना देने के बाद भी आरोपियों के ऊपर कोई कारवाई नहीं की गई कर दो दो आरोपियों के लिए नहीं पराइपाऊ मैं अपका मुर नहीं कहूं नहीं मुर पाचे रहा है इस मामले में पुलिस का लापरवाहर रवया सामने आया है इस घटना के बारे में जिला पुलिस को पता ही नहीं है कि मामला मीडिया में आने के बाद पुलिस ने मामले में संग्यान लेते हुए कारवाई की बात कही है बदहाल सडके मद्यपदेश की पहचान बनती जा रही है पूर्व मुख्यमंत्री ने अमेरिका में कहा था कि अमेरिका से ज्यादा अच्छी सडके मद्यपदेश की है खेर मामा के बड़वोलेपन का नतीज़ ये हुआ कि अब सरकार कमलनात की है जनता को इनसे बहुत उमीदे थी मगर एक साल बाद भी अब जनता इनसे भी अपने आपको ठगा हुआ महसूस कर रही है क्योंकि मद्यपदेश के हालाद तो जस के तस है बक्त बदला नेता बदले पर नहीं बदले हालाद आम जनता टेक्स भरती है तो सरकार चलती है मगर जनता को मिलने वाली सुविधाओं पर ही ग्रहन लगा रहता है बात सडकों की है जब गाड़ी खरीदी जाती है सडक पर लाने से पहले ही रोड टेक्स भरवा लिया जाता है हाईवे पर निकलो तो टोल टेक्स भी लिया जाता है आम आदमी अपनी कमाई से इंकम टेक्स भी भरता है बदले में मिलती है खराब सडकें ऐसी सडके जिन्हें गढ़ों में धूनना पड़ता है। पर पिछले एक साल हो चुके हैं बिदान से बचनाओ के आज ही बोई समस्या। और इसके बाद मैं ये नर्माण कारिया जा उसने प्रारम तो किया था लेकिन इमिट्टी करान का किया थिसमें बरसनाथ बे मौसमी बरसनाथ है। तो इसमें ग्रामबासियों को आवागान बहुत दक्त जा रही है। SDM के पास भी गए दो बार और चनाओ के पहले भी सिकायद की थी। चनाओ मैं बोल ले आये थे जो बिलाक से अधिकारी बोल रहे थे कि चनाओ के बाद हो जाएगा काम लेकर हम चनाओ के बाद भी नहीं हुआ काम। आपको बता दें कि काडरवारा के एक गाओ गोल गाओ ने विधान सभाज चुनाओ से पहले सडक निर्मान को लेकर चुनाओ का वहिशकार किया था। तब अधिकारियों की समझाईश के बाद ये आश्वाशन दिया गया था कि जल्द ही सडक निर्मान कराया जाएगा। मगर चुनाओ खत्म तो अब कम से कम पांस सालों के लिए प्रशाशन और सरकार के लिए सडक का मुद्धा भी खत्म। आपकी टीवी स्क्रीन पर इस वक्त जो तस्वीर दिख रही है ये उस विकास की गाता है जो देश के आजाद होने के बाद तरसलवाद भी वैसी की वैसी ही है। इस शिक्षक को ही सुनिये बारा सालों से इसी रास्ते से बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं मगर इस रहा में सडक आज तक इनको नहीं मिली है। और यहां आने जाने में बहुत दिक्कत होती है बहुत परिसानी होती है की चलवी मचरई बरसांत में बहुत दिक्कत होती है। जाडरवारा SDM राजेश शहा से बात की गई तो उन्होंने कैमरे को देख व्यवफथा ठेक कराने की बात कहना ही उचित समझा। बगेली स्टार अविनाश तिवारी ने लोगों का भरपूर मनुरंजन किया अविनाश के कॉमेडी के ओवर डोस से सिंग्रॉली जिले के बेढ़नवासी हस्ते हस्ते लोट पोट हो गया। राजमाता चूनकुमारी स्टीडियम बैढ़न में विंध्य छेत्र के युवा कलाकारो द्वारा बगेली को एक अलग पहचान दिलाने के उद्देश से गाना बजाना और कॉमेडी के माध्यम से एक शाम उर्जा धानी के नाम कारिकरम के तहत आबा हंसा जाए कारिकरम आय स्टेलूट कोट हो गए पांच जार काई कि तो पदेगी साथ दुपाल वाला दूश्यों महारा तो सेवन इमेंटेर से देखे लिया है तो बाव रोड़ देखाई थे कि हम पांच जार देखे जाए कडाकी की स्टर्दी में अविनाश्टिवारी की एक जलक पाने को लेकर महिलाए बच्चे और बूरहों में जबरदास्त उच्साहा देखने को मिला बगेली गानों पर जूमती पबली को काबू में करने के लिए पुलिस को जम कर मशकत करनी पड़ी कारिकम का संचालन रियाजी वापंडित सचिन शर्मा सूर्या ने किया अंत में दुलही चाही मुंबई वाली फिल्म का टाइटल सॉंग रिलीज किया तो एक बार फिर भीरगे काबू हो गई शहर में जाए जाए अपने बगेली के नाम पर हम कारिकम करिला है हर शहर में जाए जाए केबल हम बगेली खातिर काम कह रहे हैं इसकी हमार यह उद्देश है कि अपने बगेली बोली मां हार एक कारिकम हो एक कारिकम किया उद्देश है कि मतलब नए साल मां लोगन का हसाब का अपने फिल्ड मां उनका सम्मानित की इस बुलज़न में फिल हाल इतना ही आप देखते रहे हैं दखल आपके हाथ में है तर्गीत की स्व लहरी ओन से सांस्क्रिट एक ताने बाने तक चंबल के बीड़नों से नकसल वादियों के गड़ता जोपड़ी से मेलों तक ठेलों से मेलों तक पकड़न्डियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूटनीती तक दखन न्यूद आपके हत्ता आप देख रहे हैं दखन न्यूद